को नंनों आफी ऑर्व हम ग्लास 7 की संस्क्रत का त्रेवेर दिश्य पार्ट पढ़ेंगे, त्रेवे दिश्य पार्वा, थर्टी चेप्टर क्या है, क्रत्युत्पन्मति वानरहह तुरंत, जिसमें तुरंत बुद्धिय अपनी चला है, थो बुद्धी मान वानर क्या होता है मतलब बंदर मगर , मतलब बंदर और मगर की कहानी पढ़ए हैए कि यह हो बंदर रहता हिए जामुन के पैडेश फें पैडेशं पैड़ली बाद पानी हो ऑंछा, तो दोनों की दोस्ती हो जाती है और वो बंदर उसको क्या खिलाते रहता है वो जामून लेकिन मगर का जो दिमाग है वो उसकी वाइब उसके दिमाग में क्या डालती है कि जब वो बंदर आपको इतने मीठे वल खिलाता है तो क्यों ना उसका जो हरदय हो है वो भी जामून क कि तरव मीठऊ होगा स्वाधिस्ट होगा तो क्यों ना उसको किसी बहाने से अपने गर लिया है तो बंदर चला जाता है लिकिन बंदर क्या होता समझदार होता। थी होता है तो टुरंत उसके सूजबुच से अपनी एज्ञान के किसी नदी की किनारी क्या था एक बड़ा जामुन का पेर था तस्यों परी एक हुआ है अफसर उस पेर पर एक कौन रहता था बंदर रहता था कौन रहता था बंदर तस्या नगाम एक हुआ मकरह अफसर उस नदी और उस नदी में ठीक है बंदर का रहता था उस पेर पेर रहता था और उस नदी में पेर के पास जो थी नदी उस नदी में एक कौन रहता था मगर रहता था वानरह प्रती दिना मधुरानी जंबु पलानी अभक्षयतु बंदर रोज क्या करता था मीठे जामून खाता था एक दा मगर नगा निश्क्रभ्य तस्य व्रक्षयस अधह आकक्षतु बंदर क्या करता था रोज मीठे खल काता था एक बार क्या हुआ मगर मच नदी से निकल कर उस पेड़ के नीचे आया किस पेड़ के नीचे जिस पेड़ के पे बंदर रहता था वानरह मकराय मधुरानी जंबु पलानी आयक्षत बंदर ने मगर मच को क्या दिये मीठे जामून दिये क्या दिए मेठे जामुन एफ वानर मकरयों मेत्री अभुवत तब क्या हुई इस प्रकार बंदर और मगर के दिच क्या हो गई दोस्ती हो गई एक स्मीन दिवसे मकरह निजभार्याय कानिश्चित जबु फलानी अनियतो दोस्त एक दिन क्या हुआ मगर मच अपनी पतरी के लिए के लेगे कुछ जामुन लेगे तानी फलानी खालित्वा तस्य भार्या अती प्रसन्न अभुवत तू अभुदत चाया वानरह प्रती दिना इमानी मधुरानी पलानी खालती तस्य व्रदय तुम तू अवश्य में बहु मधुरं भविश्यती क्या बोलती है जब इतने मीठे फल काती है तो क्या बोलती है उन फलों को खाकर उसकी पत्नी क्या हो जाती बहुत खुश हो जाती प्रसन हो जाती हो क्या बोलती है जो बंदर रोज इन मीठे फलों को खाता है तो उसका हरदय भी अवश्य ही कैसा होगा मीठा होगा कैसा होगा वान रस्य मधूरं हृरदय खा दी तुम इक्सामी , जब बोलती है, जो वानल इतने मीखे , जामून खाता है, तो उसका हृरदय भी कैसा होगा ? तो मैं क्या करना चाहती हूं ? इस बंदर का ृरदय खाना चाहती हूं, किस बंदर पेड़ पे रहता है.. क्या बोलती है शीग्र जाओ उस बंदर को कहां लेके आओ उसका हिर्दय लेके आओ ठीके यदी तोम तस्य हिर्दयम आनियम में न दास्यती दास्यसी तहिर अहम स्वप्राणा त्रच्शवामी मतलब कहती है कि यदि आप बंदर का हिर्दय नहीं ला पाएं या नहीं दोगे मुझे तो मैं क्या करूँगी अपने प्राण त्याग दूँगी मैं क्या कर दूँगी मर जाओंगी तिके इदम शृत्वा मकरह अति भीत अबवत तो क्या हो गया यह सब सुनके क्या हो गया बंदर गबरा आ गया ठीके है ना और वो क्या हो क्या टर गया कि अरे मेरी बीबी क्या करने लगेगी यदि मैं नहीं लाओंगा तो मेरी बीबी मर जाएगी और जब मर जाएगी तो फिर मैं कैसा हो जाओंगा अकेला हो जाओंगा तो वो डर गया तद नंत्रम मकरह वानरस्य समीपे अगक्षर अवदत चामित्रह चामित्रह फिर उसके बाद क्या होता है बंदर मगर किसके पास जाता है बंदर के पास जाता है समीपे अगक्षर उसके पास जाता है और क्या बोलता है है मित्र तब भातर जाया तवा द्रस्टूल मिस्टंस्ती क्या बोलता है कि है मित्र भातर जाया मतलब मेरी है ना मेरी पत्नी ठीके क्या करना चाहती है तुम्हारा निमंत्रन है ना आज मेरे घर पे क्या है तुम्हारा निमंत्रन है मेरी पत्ली तुम्हें मैं अपने घर बुलाना चाहती है अहम अगह मम ग्रहे तव निमंत्रन असी तो मेरे घर क्या है तुम्हारा निमंत्रन है मम भार दिया तव स्वागतार्त अती उस्वक अस्ती मेरी पत्नी क्या मेरी पत्नी तुम्हारा स्वागत के लिए क्या है बहुत उस्वक है बहुत जादा ठीक है तौम मया सह मम गरहम आगाश तुम क्या है इसलिए तुम मेरे साथ कहा चलो मेरे घर चलो वानरह अवदर मतलब बंदर बोला तब ग्रहम तुम जल मद्य अस्ती क्या बोलता है तुम्हारा घर कहा है कहा है घर तुम्हारा जल के बीच में जल मद्य मतलब पानी के बीच में जल के बीच में कथम अहम तत्र कमिश्यामी केसे में वहाँ जाओंगा मकरेन कत्यती मगर बोलता है अलम चिंतया मम प्रस्टम आरू है तत्रगन तुम मतला क्या करो तुम चिंता मत करो क्या मत करो चिंता मत करो मेरी पीट पर क्या हो जाओ तुम चड़कर बेठ जाओ कहा बेठ जाओ करता है, तो मेरी पीट पे चड़कर बिछचाओ, मगर मचने जिस किसी प्रकार से सबस्ता कर दिया ठीक है जब वो कहता है कि मगार नभानर बोलता है कि तुम्हारा घर कहां पर है पानी के बीचों बीचे तो मैं कैसे आप आउँगा तो मगर क्या बोलता है कि तुम्हारी चिंता में दूर कर दूंगा कैसे दूर कर दूंगा तुम मेरे पीट पे बेड़ जाना मैं तुमको ले जाऊंगा तो उसके जो वचन होते हैं वो वचन सुनके क्या हो जाता संतुस्ट हो जाता ओर वानर मगरस्य प्रश्टमारोहत यदा यदा मकर जन्मद्य अगक्षर तदा तम वानर विवश मत्वा मकर स्वभाब्रेह सर्वं ब्रतान्त वानरं अवदत्व क्या होता है कि मगरमच ये सब सुनके क्या हो जाता है बंदर के पीट पे बेट जाता है और जब मगरमच जल के बीच में गया तब उस बंदर को क्या हो गया विविश मानकर मगरमच ने अपनी पतनी के सारे व्रतान को बंदर को बोल दिया मतलब क्या कर दिया उसने जब ले जाता है उसको क्या होता है कि विवश होकर मतलब जो बंदर रहता है उसको दोनों दोस्त रहते हैं तो जो मगर रहता है क्या होता है कि उसको मझबूरन सबचिच क्याव करने पड़ी बंदर को बतानी हляता है बंदर को बता देता है वानर प्रत्यू न मस्ति आसित वानर कैसा तो बंदर कैसा था तुरंच चतुरवान था तो उसने चरपना दिमाद दोड़ाया तत्षृत्वा सहा कत्या यहां सुनकर वों क्या हो बोला यगेव मस्ति तहीम तोया पूर्वा में कि मर्थम ना कत्थी तम क्या बोलता है यदि ऐसा है तो तुम्हारे द्वारा क्या पहले ही क्यों नहीं कहा तुम्हारी वाईव क्या करने करेगी मेरा हृदे खाईगी कैसा है मां हृदे तुम जंबू रक्षस से कोठवे नहे नही ट रहा कहता है क्यों नहीं तो जामून के पेर में कोठव में रखाई कोठ गास्वास का जो बना रहा गोस Cyrus उसमें रखा है तो जब वो सुनता है तो क्या बोलता है कि तुमने मुझे पहले ही क्यों नहीं बताया ऐसा तो मेरा तो जो हृद्ध है वो कहा लटका हुआ है कहा रखा हुआ है कोटर में रखा हुआ है तदा मकरेड कोस्तम अहम त्वा पुनह जम्बू रक्ष है प्रतिनशियामी क्या कथ हैं कि तुमने मुझे पहले क्यों भी बताया कि न मत्तल तुम यह सब करने वाले हूं तुम्हें क्या करता है पहले ही मेरा हुद्धे लिया तर बठ मेरा हिदे कहा रखा है कोटर में रखा प्रस्टात त्वरीत में उत्पुलोत्य व्रक्षम आरोहत तब क्या करता है जब के पास बंडर क्या हाँ अगर्मक की जब कर चलेमाक ब्रक्षम department क्या बोलता है कौन बोलना कर मकर मतलêmes मगर रे मकर तोमना के बडलां विश्वास-घाती कि मागरमच से क्या बोलता है आरे मागरमच तुम ना केवल विश्वास घाती हो अपी तो क्या हो मूर्ख भी हो किम कस्यदी रुदेश तस्य शरीराद प्रथत भवती क्या बोलता है क्या किसी का रुदेश उसके शरीर से अलग होता है शीग्र में अस्मात इस्तानात अपर सरह पुना मागक्षन क्या करता है जब बोलता है कि कि किसी का शरीर हिर्दय किसी के शरीर से अलग होता है तो क्या होता है शीग्र ही इस इस्तान से दूर चले चला जाओ मतलब मगर को क्या बोलता है बंदर कि तुम श्रीगराई इस श्थान से चले जाओ इस प्रकार से अपनी बुद्धी के कोशन से वह बंदर अपने प्राणों की रक्षा करने में سमर्थ हो जाता है यह समर्थ हो गया तो यह पार्ट का सार की अपन को भी बिना सोचे समझे ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे की है ना हमको नुक्सान हो ठीके तो यह चेप्टर अपना यहीं एंड होता है बिच्चो अब वो सबको यह कौन सा चेप्टर था अपना 13 तो 12 चेप् अपनी फेर वापी कंप्लेट करना है वो मुझ कापी कंप्लेट करना है फेर कापी में नीड एंड क्लीन लिखना है ठीक है वो नेक्स वीडियो में अपन इसकी एक्सरसाइस के साथ मिलेंगे जब तक के लिए बाबाय टेक्टियर